So hey guys welcome back to the channel कैसे हो आप सब? सो, आज की वीडियो में हम समरी करने वाले हैं The otter की।
mijbil.
सो ये बहुत इंटरेस्टिंग स्टोरी है तो बिना किसी देरी के इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे स्टार्टिंग में बताया गया है कि जो हमारे ऑथर थे जिनका नाम है मैक्सवेल, उनके जो एक डॉग था, उनका जो पेट डॉग था, उसकी डेथ हो चुकी थी। सो अब उनके पास कोई भी पेट नहीं था, हमारे ऑथर मैक्सवेल के पास कोई भी पेट नहीं था। तो उन्होंने सोचा कि हम मुझे एक पेट खरीदना है और उन्होंने कहा था इस बार मैं डॉग नहीं खरीदूंगा, इंस्टेड ऑफ डॉग कोई और पेट मुझे मिले तो मेरे लिए अच्छा हो, पर मैं इस बार डॉग नहीं खरीदूंगा, ठीक है। सो 1956 में उन्होंने इराक में ट्रैवल किया। जब उन्होंने इराक में ट्रैवल किया तो उन्होंने वहाँ पे देखा कि वहाँ पे जितने भी अरब लोग रह रहे थे उनके पास ऑटर एज अ पेट था। तो ऑटर क्या होता है वो आपको दिख जाएगा, जो कि मेनली पानी में रहते हैं, जो मेनली कीचड़ वाली जगह पे रहते हैं, ज़्यादातर पानी में रहते हैं, ठीक है। सो वहाँ पे इराक में बहुत सारे लोगों के पास ऑटर एज अ पेट था। तो जब यहाँ पे ऑथर मैक्सवेल ने देखा कि भाई इन लोगों के पास ऑटर है एज अ पेट, तो मैं डॉग की जगह ऑटर को ही क्यों अपना पेट ना बना लूँ। तो वो इराक में जब ट्रैवल कर रहे थे उन्होंने ये देखा और उन्होंने वहाँ पे एक डिसीजन लिया कि मैं ऑटर को अपना पेट बनाऊंगा। सो उन्होंने ये बात अपने कैजुअली अपने दोस्त से भी बात करी, जो उनका फ्रेंड था उन्होंने उससे कैजुअली पूछा कि मैं ऑटर को अपना पेट बनाना चाहता हूँ। तो सो उनके फ्रेंड ने भी कैजुअली आंसर देते हुए बोला कि हाँ, तुम्हें ऑटर एज अ पेट पालना चाहिए क्योंकि ऑटर तुम्हारे लिए अच्छा है और जहाँ तुम रहते हो वहाँ आसपास एक पॉन्ड है, सो वहाँ पे तुम ऑटर को रख सकते हो अगर उसे ज़्यादा पानी की ज़रूरत है। सो वो तुम्हारे लिए एक सूटेबल पेट है instead of a dog. So यहाँ पे अब ऑथर ने डिसाइड कर लिया था कि मैं ऑटर को एज अ पेट अपना अपना बनाऊंगा और अब मुझे ऑटर को पहली बात तो खरीदना है, ठीक है। उनका मेनली ये उनका सोचना था, ठीक है। पर अब वो अब वैसे मैं आपको बताया वो इराक उन्होंने वो ट्रैवल कर रहे थे 1957 में। सो वो और उनके फ्रेंड बिसरा किसी काम से गए और वो काम क्या था, सो वहाँ उन्हें मेल लेना था, कंसल्टेट जनरल जो था वहाँ वहाँ से उन्हें अपना मेल कलेक्ट करना था। कहाँ से मेल कलेक्ट करना था? बसरा से। तो वो बसरा मेनली जा रहे थे वो और उनका दोस्त, क्योंकि उनके दोस्त को भी वहाँ से मेल कलेक्ट करना था, जो कि कहाँ से आ रहा था, वो आ रहा था यूरोप से। सो जब वो दोनों बसरा गए और उन्होंने वहाँ पे जाके देखा तो वहाँ पे उनके दोस्त का मेल आया हुआ था पर उनका अभी तक नहीं आया था। सो यहाँ पे उन्हें एक थोड़ा बुरा लगा कि मेरे दोस्त का मेल आ गया, क्योंकि हम दोनों एक साथ ही ट्रैवल कर रहे थे बसरा में, पर उसका मेल आ गया पर मेरा मेल नहीं आया। वो क्यों नहीं आया उसका रीज़न उन्हें बिल्कुल भी नहीं पता था। सो अब उसके जो उनका जो दोस्त था उन्हें तो मेल मिल चुका था, सो उन, उन्होंने मेल लिया और वो अपने घर को वापस चले गए। सो यहाँ पे जो ऑथर थे मैक्सवेल वो अकेले रह गए और वो इराक में ही यहाँ पे बसरा में, सॉरी वो बसरा में ही वहाँ पे रुक गए थे उस दिन, क्योंकि अब उनका मेल तो उनको मिल नहीं पाया, तो उन्होंने और उन्हें अपना मेल जो था वो वहीं से कलेक्ट करना था, कहाँ से, बसरा से ही कलेक्ट करना था। सो वहाँ वो बसरा में रुक गए। अब तो उन्होंने ट्राई किया कि अब मैं ऐसे तो मैं मुझे मेल मुझे मिल नहीं पा रहा है, डिले हो गया है, तो मैं ईमेल करता हूँ। अब ईमेल जीमेल वाला नहीं, टेलीग्राफ करता हूँ। उस समय टेलीग्राफ चलता था, तो उन्होंने टेलीग्राफ करने की कोशिश करी, पर ड्यू टू सम लैक इन कनेक्शन कि भाई कनेक्शन एरर हो गया। दूसरी बार में क्या हुआ, कुछ रिलीजियस हॉलीडेज पड़ रही थी तो उसके कारण उनका जो टेलीग्राफ है वो नहीं जा पाया, वो मेल नहीं कर पाए और उनका मेल वापस आ भी नहीं पाया यूरोप से, ठीक है। सो, अब उन्होंने क्या किया, बहुत ट्राई किया पर कुछ नहीं हो पाया। पर फिफ्थ डे फाइनली उनका मेल उन्हें मिला, बसरा में ही मिला उन्हें उनका मेल। तो जब उन्हें अपना मेल मिल चुका था तो वो अपने, उन्होंने सोचा कि मैं इसको अपने रूम में जाके पढ़ूंगा जहाँ वो रह रहे थे। मैंने आपको बताया वो बसरा में वो रुके हुए थे। सो जब वो वहाँ पे अपना मेल उन्हें पढ़ना था तो वो अपने रूम में गए। जब वो रूम में गए सो वहाँ उन्होंने क्या देखा, वहाँ पे दो अरब बैठे थे लोग, मतलब अरब, अरब के वहाँ पे इराक के लोगों को अरब कहते हैं। तो वहाँ पे अरब बैठे थे दो, उनके हाथ में एक बोरा था जिसे सैक भी कहते हैं, एस ए सी के। सो उस बोरे में उनको बहुत हरकतें होते हुए दिख रही थी। सो उन्होंने क्या किया, उन्हें, उन्होंने, उन्होंने, उन्हें लगा कि ये अरब मेरे रूम में कैसे बैठे हुए हैं, मतलब इन्हें, मतलब किनका मेन कारण क्या है, क्योंकि मैं तो कभी इनसे मिला भी नहीं हूँ, जब भी ये मेरे रूम में आके बैठे हुए हैं उनके हाथ में क्या है, ये सैक में क्या चीज़ है जो कि बहुत ही ज़्यादा हिल रही है, बहुत ही ज़्यादा मूवमेंट्स कर रही है। सो थोड़ी देर बाद वो जो दो अरब थे उन्होंने ऑथर को, ऑथर को एक लेटर दिया और उसमें लिखा हुआ था कि हेयर योर ऑटर। सो मतलब वो ऑथर के दोस्त का एक लेटर था और वो जो ऑथर के दोस्त थे उन्होंने उसको गिफ्ट कर दिया ऑथर को एक ऑटर, क्योंकि मैंने आपको बताया कि ऑथर ने अपने दोस्त से भी ये बात शेयर करी थी कैजुअली, क्योंकि वो उनके दोस्त थे कि मुझे ऑटर चाहिए, मुझे ऑटर को एज अ पेट बनाना है। तो फाइनली जो उसके दोस्त थे उन्होंने ऑथर को एक ऑटर गिफ्ट कर दिया। सो ऑथर ऑटर में आप थोड़ा कंफ्यूज हो सकते हो, पर फाइनली यहाँ पे जो ऑथर के दोस्त थे उन्होंने उसको ऑटर गिफ्ट कर दिया। सो वो बहुत ही ज़्यादा खुश थे, उन्होंने उसको ऑटर गिफ्ट कर दिया, वो भी बिल्कुल फ्री में। सो जब ऑटर उन्होंने गिफ्ट किया, उन्होंने उसको बाहर निकाला उस सैक से, मतलब बोरे से। सो वहाँ उन्होंने देखा कि इसका तो पूरा कलर बिल्कुल चॉकलेटी, बिल्कुल ब्राउन कलर है। वो क्यों था? वो उसका ओरिजिनल कलर नहीं था गाइस। वो मेनली क्योंकि आपको पता है ऑटर कीचड़, कीचड़ वाले जगह में रहते हैं, तो उनका पूरी मिट्टी लगी हुई थी पूरी बॉडी में, तो पूरा वो अच्छे से उससे मतलब पूरा एक एक मिट्टी के पैचेस उसके बॉडी पे थे, तो पूरा उसे वो ब्राउनिश कलर दे रहे थे, पर वो उसका ओरिजिनल कलर नहीं था। तो अब जैसा कि आपको मैंने बताया वो उसको ओरिजिनल कलर नहीं, तो वहाँ पे ऑथर ट्राई करता है उसको, वो सोचता है कि चलो मैं उसको नहला वहला के साफ वाफ करके मैं इसे इसके ओरिजिनल कलर में ज़रूर ले आऊँगा। और उनको कितना टाइम लगता है सोचो ये करने में, पूरा एक महीना लग जाता है उसे साफ़ करते करते उसका ओरिजिनल कलर दिखाने के लिए, जो ऑटर का ओरिजिनल कलर है, ठीक है। सो एक महीना लग गया उन्हें। अब उन्होंने यहाँ पे इनिशियल डेज में बताया कि इनिशियली वो बिल्कुल भी फ्रेंडली नहीं था ऑथर के साथ, मतलब उसे लग रहा था ये कौन आ गया मेरे सामने, ये कौन है, लड़का कौन है, कौन है ये इंसान, क्योंकि ऑटर को क्या पता हो कि वो अब ऑथर का पेट है, वो तो उसे तो नहीं पता था, वो इसलिए फ्रेंडली बिहेव नहीं कर रहा था। पर कुछ दिन बाद धीरे धीरे वो ऑटर धीरे धीरे वो ऑटर ऑथर के साथ, ऑथर मैक्सवेल के साथ फ्रेंडली बिहेव करना उसने स्टार्ट कर दिया था। शुरू शुरू में इनिशियल डेज में पहली रात जब वो दोनों सोए एक साथ, सो, अ, जो ऑथर था वो तो बेड पे सो रहा था, नॉर्मली इंसान बेड पे ही सोते हैं, और जो ऑटर था वो ज़मीन पे सो रहा था, वो भी बेड से बहुत दूर, बेड के पास नहीं, बेड के बहुत दूर। और अगली रात देखा तो अगली रात वो ऑटर बेड के पास आ चुका था, मतलब अब उसे अपनी अपनी सी फीलिंग लगने लगी थी। सो अगले दिन वो जब ऑटर उनके पास आ गए तो उनके बेड के पास, तो अब ऑथर को लगने लगा था कि मैं ऑथर मैक्सवेल को कि जो ऑटर है ये अब मेरे साथ फ्रेंडली होने लगा है। उसे लगने लगा है कि हाँ ये मेरा मालिक है, मैं इसका पेट हूँ और ये अब हम एक फैमिली मेम्बर के साथ, मतलब फैमिली मेम्बर की तरह रह सकते हैं, क्योंकि पेट हमारे फैमिली मेम्बर होते हैं, हमें उनके साथ बहुत प्यार से बात करनी चाहिए और उनके साथ व्यवहार करना चाहिए। तो इसके बाद ऑथर ने अपने जो ऑटर का नाम रखा वो रखा सो इसी के नाम से पूरी कहानी का यहाँ पे टाइटल बना the otter.
मिजबिल। mijbil
अब जो था ऑटर वो मेनली बहुत ही ज़्यादा खेलने में बहुत ही ज़्यादा बिजी रहता था, पूरे दिन खेलता ही रहता था, उसके पास कोई काम नहीं था और टॉयज़ के साथ खेलता रहता था।
बहुत एक बहुत एक अनोखी बात थी वह उस ऑटर की कि वो उसको मार्बल्स के साथ खेलना बहुत अच्छा लगता था।
सो, एक दिन क्या हुआ, जो ऑथर था ऑथर मैक्सवेल, उसके लिए एक बेल्ट लाए, उसकी बॉडी बेल्ट लाए उसके साइज़ के हिसाब से, और दोनों फिर नहाने गए बाथरूम में, ठीक है। सो वहाँ पे वो उसको नहला रहे थे कि जैसा मैंने आपको बताया उसके जो कलर था वो बिल्कुल ब्राउन हो चुका था, तो उसे साफ़ करना ज़रूरी था। सो वो उन्होंने उसे नहलाने गए और वहाँ पे इतना उसने पूरा आतंकी मचा दिया, पूरे हर जगह स्प्लैशेज ऑफ वाटर थे, मतलब वो इतना ज़्यादा उसको पसंद आया। मैंने आपको बताया वो पानी में ही रहता था, सो वो पानी में उसने खेलना स्टार्ट कर दिया पूरे बाथरूम में, सिर्फ और सिर्फ पानी पानी इधर उधर, सिर्फ और कुछ नहीं, क्योंकि वो इतना ज़्यादा एंजॉय कर रहा था वहाँ पे। और ये चीज़ ऑथर को देखकर बहुत ही अच्छा लगा कि ऑटर अब उनके साथ घुलने मिलने लगा है और फ्रेंडली बिहेव करने लगा है। एक दिन जब ऑथर, ऑथर बाहर गए घूमने, तो जब वो वापस आए तो जब वापस आके उन्होंने देखा कि यार ऑटर अपने बेड अपनी जगह पे नहीं है, उन्हें लगा वो कहीं भागने की कोशिश कर रहा है। उन्होंने उसे पकड़ना नहीं चाहा और देखा कि ये जाना कहाँ चाहता है, ये ऑटर कहाँ तक जाएगा मैं देखता हूँ। सो उन्होंने देखा ये जा रहा है बाथरूम में। बाथरूम में क्यों जा रहा है? जब वो अंदर पीछे पीछे ऑटर के गए तो उन्होंने देखा कि ये ऑटर तो भाई टैप खोलने की कोशिश कर रहा है, ये क्या कर रहा है? कभी आपने किसी ऑटर को या किसी एनिमल को टैप खोलते हुए देखा है बाथरूम का? नहीं देखा होगा। वो ऑटर ऐसा कर रहा था और उसने लेस देन हाफ मिनट में ही टैप को ओपन कर दिया था और उसमें से पानी निकलना शुरू हो गया था। सो ये सब चीज़ें देखकर बहुत ही अच्छा लग रहा था ऑथर को, वाह मतलब। और पता है ऑथर है, ऑथर बिल्कुल एक इसमें बिल्कुल बेकार बात लिखी हुई है, बहुत अजीब सी, कि ऑथर को लग रहा था कि ये ऑटर उन्होंने ही डिस्कवर किया है, ऐसा कोई भी जीव जंतु, ऐसा कोई भी प्राणी इस पूरे दुनिया में कहीं नहीं है, बस उनके पास ही है, उन्होंने ही इसको डिस्कवर किया है। ये तो कोई बिल्कुल बकवास बात हुई, अगर आपको बकवास लग रही है तो कमेंट करके ज़रूर बताना। सो, अब सबसे बड़ी दिक्कत थी, मैं आपको बहुत जल्दी जल्दी पूरी समरी बता रहा हूँ। देखो अब ज, अब सबसे बड़ी दिक्कत थी कि अब वो बसरा में रह रहे थे, तो अब वो अपने वापस घर इंग्लैंड में कैसे जाएंगे जहाँ पे उनका फ्लैट था, क्योंकि बहुत सारी एयरलाइंस ऐसी थी जहाँ पे वो पेट को अलाउ नहीं करती फ़्लाइट में चढ़ने के लिए। आपने अगर आपको कोई आपके साथ कोई इंस्टेंस हुआ हो, अगर आप फ्लाइट में जा रहे हो और आपने वहाँ देखा हो किसी के पास पेट है, तो मुझे ज़रूर लिख के बताना कमेंट पे। पर ऐसी बहुत कम फ़्लाइट्स होती हैं जहाँ पे वो मना कर देते हैं, बिल्कुल बहुत सारी ऐसी फ़्लाइट्स हैं जहाँ मना कर देते हैं वो कि आप, आप पेट को नहीं ला सकते अपने साथ, ठीक है। सो यहाँ पे जानबूझ के ऑथर ने अब ऐसी फ़्लाइट को चूज़ करना चाहा जहाँ पे ऑटर या फिर कोई अनदर एनिमल जहाँ और उनका पेट ले जा सकें एक कंट्री से दूसरी कंट्री में। सो उन्होंने वो फ़्लाइट बुक कर दी। अब क्या हुआ, वहाँ पे ले जाने के लिए उन्होंने एक ऑटर के लिए एक बॉक्स बनाया। उस बॉक्स में थोड़ी शार्प एजेस थे। जब उन्होंने बॉक्स को बंद किया और अपनी कैब टैक्सी बुला ली, ठीक है। अब टैक्सी बुला ली तो उन्होंने थोड़ी देर बाद देखा कि जो उस बॉक्स में से ब्लड निकल के आ रहा है, तो ये देख के बिल्कुल उनका दिमाग ख़राब हो गया, ये क्या हो रहा है। तो जो उन्होंने खोला तो बहुत अनकॉन्शियस हो चुका था ऑटर, मतलब उसकी हालत थोड़ी ख़राब होती, उसे थोड़े खरोच वरोच आ चुकी थी। सो ये देखकर उन्हें बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा ऑथर को। तो उन्होंने क्या किया, जितने भी शार्प पॉइंट्स थे उस बॉक्स में से वो हटा दिए और फिर से ऑटर को उस बॉक्स में डाला और बंद कर दिया। मतलब इतना होने के बाद भी उसको बॉक्स में ही डाल दिया गया, ठीक है। सो अब वो जल्दी से बिल्कुल लेट हो गए थे, इस सारे चक्कर में वो अपनी फ़्लाइट के लिए लेट हो चुके थे। टैक्सी आई, वो जल्दी से बैठे, उन्होंने ऑटर को अपनी लैप पे रखा और फटाफट से टैक्सी भागी और फ्लाइट में वो पहुंचने में सफल हो गए। बिल्कुल एंड मोमेंट में वो अपनी फ़्लाइट में पहुंचे। अब क्या हुआ, वहाँ पे जब उन्होंने, वहाँ की जो एयर होस्टेस थी वो इतनी बहुत अच्छी थी कि उन्होंने अलाउ कर दी। सो अब उन्हें बहुत ही अच्छा लगा क्योंकि वहाँ की जो एयर होस्टेस थी फ्लाइट की, उन्होंने अलाउ कर दिया था ऑथर को कि वो अपने लैब पे रख सकते हैं ऑटर को, उन्होंने अलाउ कर दिया था। तो ये बहुत अच्छी बात लगी ऑथर को एयर होस्टेस की, क्योंकि बहुत ऐसे कम लोग होते हैं जिन्होंने जो एक तो पेट को अलाउ कर रहे हैं फ्लाइट वाले, ऊपर से ये भी कह रहे हैं अपनी लैब पर रख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। पर थोड़ी देर बाद जब ऑथर ने उस बॉक्स को खोल के देखा तो क्या देखा उन्होंने, वहाँ पर जो ऑटर है वो भाग चुका था। ये सुनते ही पूरे जितने पैसेंजर हैं उनका दिमाग खराब हो चुका था, भाई ये क्या हो गया, एक तो जानवर ले आए हमारी फ्लाइट में, ऊपर से छोड़ और दिया है, पता नहीं कैसा खतरनाक जानवर है, क्या है ऑटर, तो कोई ज़्यादा जानता भी नहीं है। आपने भी पहली बार ही सुना होगा ऑटर, अब तो मैंने आपको पिक्चर दिखा दी तो आपको समझ में आ गया होगा कौन है, अपनी डिस्कवरी में देखा होगा। पर जैसे ही पैसेंजर्स को पता लगा भाई ये क्या हो गया, उनका दिमाग खराब हो चुका था कि भाई मैं क्या करूं अब, मेरा तो मतलब कभी काट ना ले आके, मेरे यहाँ पे बहुत सारी फैमिलीज थी, उनके बच्चे थे, तो उन्हें लग रहा था कभी बच्चों को काट ना ले, तो पूरे पैसेंजर्स के यहाँ पे दिमाग ख़राब हो चुका था। पर जो एयर होस्टेस थी वो इतनी अच्छी थी, इतनी काइंड थी टूवर्ड्स द ऑथर कि उन्होंने वहाँ पे भी हेल्प करी ऑटर को ढूंढने में, और फाइनली ऑटर वापस अपने बॉक्स में अपने आप ही आके वो आ, बैठ गया उनकी लैब पे। तो उन्होंने फिर बॉक्स बंद कर दिया। सो फाइनली वहाँ पे वो इंग्लैंड पहुँच चुके थे। जो ऑथर का घर था वो था लंदन में, जहाँ पे वो अपने फ्लैट में रह रहे थे। सो वहाँ उन्हें मेनली जाना था। और दूसरी सबसे बड़ी बात मैं आपको बताऊं, जब वो अपने अपने घर अपने लंदन पहुंच गए अपने फ्लैट में, सो वहां पे ज़्यादातर लोग लंदन के जितने भी लोग थे वो ऑटर को रिकग्नाइज नहीं कर पा रहे थे। उन्हें बहुत मिसकंसेप्शंस थे अबाउट द ऑटर कि भाई ये क्या स्क्वेरल है, क्या ये कुछ और चीज़ है, पता नहीं क्या है, उन्होंने कभी देखा नहीं था इस जानवर को। सो बहुत सारे मिसकंसेप्शंस थे सभी के माइंड में ऑटर से रिलेटेड। और एक बार तो लास्ट इस पूरी स्टोरी में ख़त्म करने जा रहा हूँ। लास्ट में एक इंस्टेंस हुआ था कि जो एक वर्कर था वो डिगिंग कर रहा था, मतलब जो रोडों को खोदते हैं वो वो कर रहा था, और वहाँ पे जब वो ऑटर को जब घुमाने आए, वो वॉक भी कराया करते थे ऑथर ऑटर को, ठीक है, ऑथर ऑटर ऑथर ऑटर।
थोड़ा कंफ्यूजन है, ठीक है। सो जो ऑथर थे मैक्सवेल, वो ऑटर को वहाँ पे वॉक भी करा रहे थे, और जब वॉक करा रहे थे सो वहाँ पे जब मैंने आपको बताया जो वर्कमैन जो डिगिंग कर रहा था उसका दिमाग ख़राब हो गया कि ये कौन है भाई। उसने बोला hey mister, hey mister, what is this suppose to be. उसको लगा कि भाई ये क्या है, ये क्या चीज़ है। सो इसी के साथ यहाँ पे हो ये हुई कहानी ख़त्म। सो मेनली देखो इसमें कुछ भी नहीं है, सिर्फ ऑटर ऑथर ऑटर ऑथर की यहाँ पे कहानी बोली गई है। सो अगर आपको ये समरी थोड़ी सी भी पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कर देना इस वीडियो को, सब्सक्राइब कर देना चैनल को, शेयर कर देना अपने दोस्तों में, और TELEGRAM GROUP हमारा जाके ज्वाइन कर लो, वहाँ पे मैं स्टडी मटेरियल डालता रहता हूँ एक्सक्लूसिव, बहुत सारे बच्चों ने ज्वाइन करके रखा हुआ है, लिंक इन द डिस्क्रिप्शन। मेरे इंस्टाग्राम अकाउंट को फॉलो कर लेना, लिंक इन द डिस्क्रिप्शन, वंशज अंडरस्कोर ऑफिशियल। इसके इस चैप्टर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी मैं बहुत ही जल्दी जाने वाला हूँ, इसलिए सब्सक्राइब तो यार कर दो और बेल नोटिफिकेशन वाला जो आइकन है उसको प्लीज़ ऑन कर दो, ठीक है, जब भी आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच पाएगी, वरना कैसे पहुंच पाएगी। सो आखिरी में बस एक बात कहना चाहूँगा, हमारे जो रिदमिक स्टूडियोज म्यूजिक चैनल है उसको जाके सब्सक्राइब कर लो इधर। जब तक के लिए thank you guys, have a nice day, bye bye.